हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानते हैं कि किसी भी मोटर का करंट निकालने के लिए हमको मोटर के नेम प्लेट से क्या क्या डाटा पता करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमको मोटर के नेम प्लेट से, जैसे कि हम लिखे हैं यहाँ पे कि सबसे पहले वो कितने किलोवाट का है वो पता होना चाहिए। यदि किलोवाट नहीं मिले तो एच पी लिख लेंगे। उसके बाद एम्पियर लिखा लिखा ही रहता है, बट हमको इसी को वेरीफाई करना है या फिर नहीं दिख रहा है तो इसको कैलकुलेट करना है। तो उसका हम फुल लोड इफिशियंसी लिख लेंगे कि उसका उस पार्टिकुलर मोटर का इफिशियंसी क्या है और उसका फुल लोड पे पावर फैक्टर क्या है, मतलब कितना मेंटेन कर पाता है पावर फैक्टर, और उसका ऑपरेटिंग रेटेड वोल्टेज देख लेंगे। और इसी चारों डाटा से मेरा फुल लोड एम्पियर जो है निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि फार्मूला हम देखते हैं कि किलो वाट बराबर रूट थ्री, जैसे कि ये मोटर का पावर निकालने का फार्मूला है, किलो वाट बराबर रूट थ्री गुना वोल्टेज गुना करंट गुना एफिशिएंसी गुना पावर फैक्टर। टोटल को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको किलो वाट के फॉर्म में आ जाएगा पावर इसका। तो हमको करना है क्या, करंट कैलकुलेट करना है मोटर का। तो करंट बराबर ये किलो वाट इसके नीचे सारे के सारे आ जाएंगे। तो किलो वाट बाईस किलो वाट है तो किलो वाट के साथ एक हज़ार से मल्टीप्लाई किए तो ये वाट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो वाट बटे नीचे रूट थ्री गुना चार सौ ऑपरेटिंग वोल्टेज, और ये जो मेरा इफिशियंसी और पावर फैक्टर है इसको जीरो पॉइंट एट वन के फॉर्म में लिखेंगे, इसको भी zero point nine three eight के फॉर्म में लिखेंगे। उसके बाद इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ऊपर न्यूमरेटर पे बाईस हज़ार हो गया और नीचे इसको सारे के सारे कैलकुलेट करने पे पाँच सौ छियालीस पॉइंट वन थ्री अप्रॉक्सीमेटली ये हुआ। अब इसको डिवाइड करने के बाद हमको आ रहा है forty point two eight ampere, जो कि इसका एम्पियर है, अभी कैलकुलेट किए हैं, और नेम प्लेट पे फोर्टी वन एम्पियर आ रहा है। तो इस पे जो थोड़ा सा का डिफरेंस है वो भी डिपेंड करता है कि हम यहाँ पे जो ऑपरेटिंग वोल्टेज है इसमें लिखा रहता है प्लस माइनस फाइव परसेंट, तो उसी के आधार पे थोड़ा सा करंट का डिफरेंस होता है। यदि हम थोड़ा सा यहाँ पे प्लस माइनस के कारण वोल्टेज इंक्रीज कर दें तो मेरा करंट कम हो जाएगा, और यदि हम करंट कम कर दें तो मेरा एम्पियर बढ़ जाएगा। तो ये जो चार सौ पंद्रह है तो ये चार सौ पंद्रह के जगह पे चार सौ दस ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लिखा रहता है चार सौ पंद्रह प्लस माइनस फाइव परसेंट ऐसे करके। Thank you दोस्तों।